नाभावः उपलब्धेः। इसको समझने से पहले हम इसकी थोड़ी, ये एक नई थ्योरी, नया आर्गुमेंट, ये नया टॉपिक है। अभी तक हम जो समझ रहे थे वो क्वेश्चन, जो क्वेश्चन मार्क लग रहा था वो कारण पर लग रहा था। कार्य तो हुए, संसार है, हम हैं, घड़ा है, मटका है, ये सब है, बस उसके कारण में डाउट था। वो कारण नॉन एग्जिस्टेंस से, एग्जिस्टेंस से, वो समुदाय से बनता है, पार्टिकल से बनता है, ग्रुप ऑफ पार्टिकल से बनता है, मोमेंटरी वो कारण कार्य के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, मोमेंटरी थ्योरी, ये सब कारण और कार्य से रिलेटेड थ्योरी था। ये डन हो गया, ये हो गया। अब जो अगला है वो है मायावाद। मायावाद समझते हैं किसी को?
Illusion, illusion.
Theory of illusion ना, इल्यूजन या इल्यूजनरी, या जिसको कहते हैं the theory of non existence of effects. कार्य ही एग्जिस्ट नहीं करता, कारण तो एग्जिस्ट कर सकता है या करता है, नो प्रॉब्लम, पर कार्य तो कार्य भी एग्जिस्ट नहीं करता। ये जो हम अभी जो शुरू कर रहे हैं अट्ठाईसवां सूत्र, वो कारण वाला टॉपिक नहीं, ये दूसरे विद्वान है या दूसरे तरह की थ्योरी है जो कार्य पर क्वेश्चन मार्क लगते हैं उसकी एग्जिस्टेंस पर। ये दुनिया एग्जिस्ट ही नहीं करती, संसार। फिर ये क्या है? ये इल्यूजन है, ये ड्रीम है, माया है, है ना? कैसा माया? जैसे वो सपना देखते हैं ना, सपना आपने काफी, ये ये तो काफी पॉपुलर थ्योरी है, अद्वैत वाले भी काफी यूज करते हैं, बौद्ध वाले भी बहुत यूज करते हैं। आप सपना देखते हो, आप सपने में राजा बन गए हो, महल में रहते हो, आपकी बड़ी सेवा होती है, और सपना टूट जाता है, डन। इसी तरह हमारी जो लाइफ में हम जो कुछ दुनिया को देखते हैं वो एक तरह का इल्यूजन है, ड्रीम स्टेट है। जब आपको रियल ज्ञान हो जाएगा, रियल ज्ञान मतलब ड्रीम स्टेट से जब बाहर आ जाते हो वर्किंग वर्किंग स्टेज में, तो आपको पता चलेगा ये तो सब वैसे ही फिक्शनल थे। उसके लिए एक दूसरा एग्जाम्पल देते हैं, इंद्रजालवत। इंद्रजाल क्या होता है? मैजिक। ये जो मैजिशियंस होते हैं ना, तो मैजिशियंस मैजिक दिखाता है, कर लेता है, सफेद कागज रुपए में कन्वर्ट हो जाता है, है ना। एक आदमी को वो उसके शोर चला के, शौ चला के चार टुकड़े कर देते हैं, फिर वो सीधा खड़ा हो जाता है। मतलब मैजिक आप जानते हैं।
कहते मैजिक जब तक देख रहे हो तब तक आपको रियल लगता है, मैजिक जैसे ही खत्म होता है वो एक्चुअली सब कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता। तीसरा एग्जाम्पल देते हैं, आकाश नीलिमावत। नीलिमा समझते हैं, नीलापन, नीलापन, ब्लूनेस। आकाश नीला दिखता है, और ये रियली आकाश नीला नहीं है, ये एक इल्यूजन है। सचमुच आकाश तो नीला है नहीं ना। The sky is not blue, it looks like blue. The blueness of sky is, a, is an illusion. जैसे आकाश की नीलिमा, नीलापन एक इल्यूजन है, जैसे ड्रीम एक इल्यूजन है, जैसे मैजिक एक इल्यूजन है, इसी तरह ये संसार जो है वो मिथ्या है, ये माया है, ये ये इल्यूजन है। ये थ्योरी है। ये मतलब इसका ये रियली एग्जिस्ट करता नहीं है, बस ऐसा फील होता है। कब तक फील होगा? जब तक आपके अंदर अज्ञान है। और जिस दिन आपके अज्ञान दूर हो जाएगा, आप सेल्फ रियलाइज्ड हो जाएंगे या ब्रह्म को जान जाएंगे, आपको पता चलेगा सब ब्रह्म है, या बस ये बौद्ध वाले तो ब्रह्म भी नहीं मानते, ये सब शून्य है, इसको शून्यवाद कहते हैं। जो फिलोसोफर्स, वो फिलोसोफर कोई मॉडर्न साइंटिस्ट हो सकता है, कोई वेस्टर्न एथिस्ट हो सकता है, या बौद्धों के एक विज्ञानवादी सेक्ट है जिसमें योगाचार सेक्ट में वो भी मानते हैं कि ये दुनिया जो है इल्यूजन है। हमारे यहाँ द्वैत में भी दुनिया को इल्यूजन माना जाता है। तो जो लोग इस इस संसार को अज्ञान मान, जो नहीं मानते, दैट्स ओके। ये ये हर सूत्र ना एक स्पेसिफिक ऑडियंस को टारगेट करता है, एक और एक स्पेसिफिक थ्योरी को टारगेट करता है। ये सूत्र का टारगेट कौन है? जो लोग मानते हैं कि ये यूनिवर्स इल्यूजन है, जो लोग मानते हैं कि यूनिवर्स रियली एग्जिस्ट नहीं करता, जो लोग मानते हैं कि यूनिवर्स स्वप्न के तरह है, सिर्फ आपकी अज्ञान के कारण आपको पता लगता है, पता लगता है ज्ञान होने पर नहीं होगा। जो लोग मानते हैं कि ये यूनिवर्स मैजिक के तरह, इंद्रजाल के तरह है, जो लोग मानते हैं आकाश की नीलिमा के तरह है। और एक एग्जाम्पल इसके लिए देते हैं, मरीचिका। मरीचिका जानते हैं? धूप के कारण बालू में, रेत में, या इवन जहाँ गर्मी बहुत ज्यादा है, रोड में भी आप देखते हैं तो बहुत धूप पड़ता है तो आपको पानी दिखाई देता है, तो आप पानी के पीछे भागते हैं, वो रियल नहीं होता है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं। कौन देते हैं? जो लोग ये एस्टैब्लिश करने की कोशिश करते हैं the universe really doesn't exist, just illusion. अभी दो तीन क्लास पहले भी हम हमें कोई बता रहे थे कि जो काफी सारे इवन मॉडर्न साइंस में भी एक कुछ अभी ये इस पर बहुत सारे साइंटिस्ट ये मानने लगे हैं या मानते हैं कि ये यूनिवर्स जो है वो इन रियलिटी ये इल्यूजन है। तो ये सूत्र उन लोगों पर बात करता है, उन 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 लोगों के द्वारा कही गई जो सिद्धांत पर आंसर देने की कोशिश करता है। सूत्र कहता है न अभाव, यूनिवर्स की नॉन एग्जिस्टेंस नहीं है, मतलब इट रियली एग्जिस्ट। आप इसको इल्यूजन या माया के रूप में नहीं बोलना। क्यों? उपलब्धि है, because it is achievable and it is achieved. दुनिया में हम जो रिजल्ट देखते हैं उसमें तीन फैक्टर काम करते हैं, संकल्प, डिटर्मिनेशन, श्रम मतलब एफर्ट्स, देन फल मतलब रिजल्ट, परिणाम मतलब रिजल्ट। तो संकल्प डिटर्मिनेशन होता है, फिर आप उस पर एफर्ट्स करते हैं, फिर आपको रिजल्ट मिलता है। ये तीनों के बीच में कनेक्शन होता है। जिसको आप इल्यूजन कहते हैं या जिसको आप भ्रम कहते हैं, वो एक्चुअली क्या है? ये संकल्प, श्रम अर्थात आपका डिटर्मिनेशन, एफर्ट्स, रिजल्ट में अगर कहीं कोई इम्बैलेंस हो या कोई हार्मोनी प्रॉपरली ना हो तो वो भ्रम के रूप में या इल्यूजन के रूप में, भ्रम को ही इल्यूजन कहेंगे, इल्यूजन के रूप में वो वो दिखता है। आ, इसको ऐसे समझिए, मुझे मीठा खाने की इच्छा है, मैं बीमार होने के कारण मेरे जीभ में टेस्ट प्रॉपरली नहीं ले पाता, तो जो मीठा चीज है वो भी मुझे फीका लगता है, कड़वा लगता है, क्योंकि मुझे बहुत बुखार है या मेरे टांग में कोई प्रॉब्लम है लगता है। सूत्र कहता है आपको आपके सेंसुअल प्रॉब्लम के कारण या सेंसुअल इनेबिलिटी, मतलब आपकी सेंसेस की प्रॉपर एबिलिटी के ना होने के कारण जो जैसा है आप उसको एज इट इज नहीं जान पाते हो, पर मीठा को आप फीका समझते हो, पर मीठा एग्जिस्ट करता है और फीका एग्जिस्ट करता है। मीठा तभी फीका लगेगा जब मीठा को आप ट्राई कर चुके हो और फीका को आप ट्राई कर चुके हो।
बात समझ में आती है ना नहीं आती? और ट्राई करने वाला भी एग्जिस्ट करता है। जस्ट प्रॉब्लम है कि जो आपकी मीडिया है, जो जा, जिसके द्वारा आप जान पाते हो, उसमें कोई कमी है या उसमें कोई इनेबिलिटी है, या तो वो उसके लिए योग्य नहीं है, it is not that capable to know certain thing properly, या या आपकी सेंसेस में कोई कमियां आ गई है, या आपकी सेंसेस में कमी नहीं, उस चीज को जानने के लिए जो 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 हेल्पिंग मैटर्स चाहिए उनमें कोई मिस कोऑर्डिनेशन हुआ है, प्रॉपर कोऑर्डिनेशन हुआ है। पर सूरज है, आपको एक्लिप्स में अगर अंधेरा दिखता है, वो एक एक इंसिडेंट है या लैक ऑफ समथिंग है जिसके कारण सूरज सूरज न दिख करके अंधेरा दिखता है। घास का कोई रंग है, वो रंग आपको कभी येलो दिखता है, पीला दिखता है, व्हाइट दिखता है, समथिंग कलरलेस भी एक कलर होता है ना, जैसे वाटर कलरलेस है, but still it is a color. <laughs> Color means that you can see anything you see, it has a color. Sometimes it is not definable, sometimes it's definable. जिसको आप डिफाइन करते हो नाम दे देते हो, ये सफेद है, लाल है, पीला है, काला है। जिसको आप डिफाइन नहीं कर देते हो आप कहते हो क्रिस्टल है। क्रिस्टल बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, जो जैसे वो मणि होती है या पानी होती है, उसके कोई हम रंग को एक नाम नहीं दे पाते, पर इट हैज ए फॉर्म। या आपको गलतफहमी होती है। गलतफहमी क्यों होती है? आपकी ज्ञान पाने के लिए जितने भी प्रोसेस हैं वो अगर प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रहे हो, उनमें से किसी चीज में कोई कमी है तो आपको जैस, जो जैसा है उसको आप उस रूप में जान नहीं पाते। पर उनकी एग्जिस्टेंस पर आप क्वेश्चन नहीं उठा सकते हो, क्योंकि आप सफेद को काला देखते हो, काले को सफेद देखते हो, डजंट मीन कि कलर एग्जिस्ट नहीं करते। खैर कलर तो एक्चुअली एक इफेक्ट है, कलर कोई कोई उसकी बात हम नहीं कर रहे, मैं यूनिवर्स की बात कर रहे हैं। मैं अगर खाना खा रहा हूं तो खाना एग्जिस्ट करता है, खाने के स्वाद में फर्क हो सकता है, खाना आपको दिखाई ना दे, छोटी रोटी आपको बड़ी दिखाई दे, बड़ी रोटी आपको छोटी दिखाई दे, कम दिखाई दे, है ना। जिसको आप जैसे हम बचपन में, मुझे याद है तो हम लड़ते थे, अब मिठाई बांटे तो सब, या कोई अच्छी चीज बांटे तो जितना भी ज्यादा दे दे सामने वाले को देखते हैं। आप देखेंगे छोटे छोटे भाई बहन आपस में लड़ते हैं, वो अपना थाली कम देखेंगे, अपनी सिबलिंग का थाली ज्यादा देखेंगे, कहेंगे मुझे तुमने कम दिया। अल्दो मामी मारे माँ ने दोनों को बराबर दिया हो, पर उसको लगेगा दूसरे के थाली में ज्यादा है, तो माँ कहते हैं अच्छा थाली चेंज कर लो, तो वो खुश हो जाता है। जब ये खुश हो जाता है दूसरा कहता है कि तुमने उसको ज्यादा दे दिया। द पॉइंट इज, आपके देखने के अंदाज में गड़बड़ी हो सकती है, पर ये आप नहीं कह सकते हैं कि खाना नहीं। बात समझ में आती है? खाने के स्वाद में फर्क आएगा, मेजरमेंट में आपको अलग फील होगा। खाना ना होने पर खाना आपको दिखेगा अगर आपकी जो सेंसुअल एबिलिटी है, आपकी मेंटल एबिलिटी में गड़बड़ी हो, आपकी सेंसुअल एबिलिटी में। बहुत सारे लोग हैं जिनको स्पेसिफिक तरह के उसको क्या कहते हैं, है ना, आपको दिन में भी अपना, बहुत लोगों को जो भगवान दिखाई देते हैं, अपने अपने भगवान, किसी को जीसस दिखाई देता है, कृष्ण को कृष्ण दिखाई देता है। बहुत सारे लोगों को अपने माँ, मरे हुए माँ बाप या बच्चे या स्पाउस दिखाई देते हैं, सबको नहीं दिखाई देते। जो बहुत ज्यादा मेंटली इन्वॉल्व होता है उसको दिखाई देता है। ये एक तरह के क्या कहते हैं इसको,
Hallucination.
Hallucination, Guruji.
हेलोसिनेशन कहते हैं।
Yeah, hallucination.
हाँ, तो वो हेलोसिनेशन जो है वो आपकी मेंटल प्रॉब्लम हो सकता है, पर इट डजंट, मेंटल प्रॉब्लम मतलब जिस चीज के द्वारा जो आपका इंस्ट्रूमेंट है ज्ञान लेने की, उसमें कमियां होने के कारण आप चीजों को एज इट इज नहीं देख पाते हो। दैट्स अ डिफरेंट थिंग, पर it doesn't mean certain thing is not there. Maybe you can see that thing in a different way. आप सफेद को काला देख रहे हो, काले को सफेद देख रहे हो, हाथी को घोड़ा के रूप में देख रहे हो, घोड़े के हाथी के रूप में देख रहे हो, पर समथिंग इज देयर और उसका नाम आप अलग दो, रूप आपको अलग दिखे, समथिंग इज देयर.
इसका एक और एग्जाम्पल आचार्य जी बड़ा अच्छा है, कलर ब्लाइंडेडनेस होती है काफी लोगों में, दे आर कलर ब्लाइंडेड, तो उनको स्पेसिफिक कलर्स जो है वो नहीं दिखते, वो ब्लैक एंड व्हाइट में दिखते हैं।
दूसरा, हम्म, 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 हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। तो इसे, हाँ, इसी, इसीलिए जगत की, संसार की जो रियल एग्जिस्टेंस है, अगर वो नहीं होता, ध्यान दीजिए, अगर नहीं होता तो किसी भी प्रमाण से, प्रमाण समझते हैं, जितने भी, जितने भी मेथड्स जानने के लिए एस्टैब्लिश हुए हैं, तो किसी भी प्रमाण से प्रूफ नहीं होते।
सो दैट्स या
और ये जो ड्रीम स्टेट है ना, इल्यूजन, उसका रियलिटी क्या है हम अगले सूत्र में जानेंगे। मतलब क्योंकि चीजें एग्जिस्ट करते हैं, चलो आपको प्रत्यक्ष में नहीं, अनुमान में, अनुमान में नहीं, किसी दूसरे तरीके से आपको पता लगता ही लगता है।
जितने भी प्रमाण और प्रमेय व्यवहार है उसको हम भ्रम नहीं कर सकते। प्रमाण मतलब जिन चीजों के द्वारा हम जानते हैं, प्रमेय मतलब जो जानने लायक चीजें हैं। ये दोनों में कोई गड़बड़ी हो, कोई कमियां हो, तो हमें इल्यूजन या इस तरह की चीजें होते हैं, पर इट डजंट मीन कि वो एग्जिस्ट नहीं करते। स्वप्न वाले अगले सूत्र में करेंगे, पर माया जाल वाला अभी करेंगे, जो दूसरे एग्जाम्पल है। मैजिक में दिखाया गया जो मैजिशियन के द्वारा इंद्रजाल है, वो कोई ना कोई चीज होता है, ध्यान दीजिए, इट इज समथिंग, बट आप इसको किसी दूसरे दूसरे रूप में देख पाते हो। इस सूत्र का कोई टॉपिक है कि संसार या संसार के चीजें अभाव नॉन एग्जिस्टेंस नहीं है। जो इल्यूजन है, it's not because of the universe is not existing, the illusion it is because of our sensory, जो सेंसरी एबिलिटी या मेंटल एबिलिटी या जिसके द्वारा हम ज्ञान लेते हैं उसमें कहीं गड़बड़ी आ जाए, या जो जो हेल्पिंग फैक्टर होते हैं उनमें कोई प्रॉब्लम आ जाए, प्रॉब्लम तो नहीं कहेंगे, प्रॉपर कोऑर्डिनेशन ना हो, तो वो चीजें ऐसा ना दिख करके दूसरे तरह से दिखते हैं। अगला सूत्र कहता है वैधर्म्याच्च न स्वप्नादिवत। आप ये नहीं कह सकते हो कि स्वप्न आदि के ये जो यूनिवर्स है वो अनरियल है, नॉन एग्जिस्टेंट है। कैसे? स्वप्न आदि की तरह, स्वप्न मतलब ड्रीम, आदि मतलब जो अभी हमने डिस्कशन किया इंद्रजाल या जो जिसको आप कहते हैं मैजिक, या जो मिराज जिसको आप मरीचिका या मृगतृष्णा कहते हैं, इस तरह का यूनिवर्स नहीं है। क्यों नहीं है? वैधर्म्यात् च, और क्योंकि रियलिटी और स्वप्न में फर्क होता है, डिफरेंस ऑफ नेचर होता है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग डिस्कशन है। स्वप्न के साथ आप कंपेयर नहीं कर सकते हो रियलिटी को, मैजिक को, मृगमरीचिका को, मेराज को आप यूनिवर्स के साथ कंपेयर नहीं कर सकते हो, क्योंकि स्वप्न में दिखाई देने वाले चीजें, जागृत या वर्किंग स्टेज में दिखाई देने वाले चीजें, दोनों में विधर्म, डिफरेंट टाइप ऑफ नेचर होता है। क्या डिफरेंट टाइप ऑफ नेचर होता है? ध्यान से देखिए। ड्रीम स्टेट में जिन चीजों को हम देखते हैं, वेकिंग स्टेज में, जागृत अवस्था में वो हो भी सकते, नहीं भी हो सकते, बोथ ऑफ देम।
पर जागृत अवस्था में, जगे हुए अवस्था में जिन चीजों को हम देखते हैं, अगर हमारे सेंसुअल एबिलिटी परफेक्ट है, हमारा मेंटल एबिलिटी परफेक्ट है, हमारा इंटेलेक्चुअल एबिलिटी परफेक्ट है, these are the conditions, तो जिन चीजों को हम देखते हैं वो रियल होते हैं। स्वप्न में देखे हुए फल को आप जगे हुए अवस्था में खा नहीं सकते हो, पर जगे हुए अवस्था में देखे हुए फल को आप खा सकते हो, उसका इंपैक्ट आप पर पड़ता है, उस मिर्च से आपको स्पाइसी लगता है, मिठास से मिठास लगता है। So both the nature of things are different in dream state and waking state. दूसरा, जो ड्रीम स्टेट होता है उसका जो सबस्ट्रेटम, जो उसकी बेसिक है, वो है स्मृति, मेमोरी। पर जो जगे हुए अवस्था का जो ज्ञान है उसका जो बेसिक होता है वो रियल थिंग्स होते हैं। So how can you compare something which is memory is different and real? जब आप अपने पापा को सामने देख रहे हो, बात कर रहे हो, that is the real person you are talking with. But dream में जिस रियल पर्सन के बारे में जो आपकी मेमोरी है उस मेमोरी का रिकॉलिंग होती है। तो स्वप्न में मेमोरी बेस्ड ज्ञान होता है, रियल लाइफ में रियल व्यक्ति से बात होती है। नंबर थ्री, वेरी इंटरेस्टिंग, अगर स्वप, स्वप्न हर एक का अलग अलग होता है, every single person has different dreams. आप यूनिवर्स को अगर ड्रीम मानोगे, ड्रीम जैसा मानोगे, तो फिर करोड़ों लोग जो ड्रीम देखते हैं, करोड़ों लोगों के ड्रीम अलग होगा, तो क्या दुनिया करोड़ों तरह का है? नहीं। आम का पेड़ दुनिया में कहीं भी जाओ, कोई भी देखे, with perfect sense, perfect mind, perfect intellect, same ही दिखेगा। कुत्ता दुनिया में कहीं भी जाओ, वो कुत्ता सबको एक ही जैसा दिखेगा। हाँ, जिसकी मेंटल प्रॉब्लम है, इंटेलेक्चुअल प्रॉब्लम है, सेंसुअल प्रॉब्लम है, उसको होगा। मैजिशियन जिन चीजों को दिखाता है, थोड़ी देर के बाद वो अवेलेबल नहीं होते हैं। वो जो मैजिशियन ने व्हाइट पेपर को डॉलर में कन्वर्ट करके दिखाया, थोड़ी देर के बाद वो वापस व्हाइट डॉलर ही होता है, वो डॉलर नहीं होता। पर रियल लाइफ में जिस डॉलर को आपने देखा, वो छह महीने के बाद में वही हंड्रेड रुपीज डॉलर रहता है। अगर ऐसा ना होने लगे तो आपका पैसा कमाना बेकार चला जाएगा।
डॉलर कभी व्हाइट पेपर नहीं बनेगा, पर मैजिशियन का बन जाता है। इसी तरह डेजर्ट में या मरुभूमि में जो आप मिराज देखते हैं, रेतों में पानी का या समुंदर में अगर सूरज की रोशनी पड़े, जो सीप होते हैं ना, वो मोती जैसा चमकते हैं, तो वो जो है वो भ्रम है, वो दैट इज इल्यूजन। वो मतलब आप ठीक से उसको देख नहीं पाते हो। सीप में मोती का ज्ञान होता है because of the particular ecosystem, पर सीप में भी पर्ल को देखने के लिए यू नीड ए सीप। और सीप की अगर सीप ही ना हो, अगर रेती ना हो, रेगिस्तानी ना हो, तो आप नहीं देख सकते हो। पर जागृत अवस्था में क्या होता है, ये तो हुआ स्वप्न की प्रॉब्लम। पर जागृत अवस्था में जो आप एक्सपीरियंस करते हो रियल होता है। कोई थप्पड़ मारता है तो रियल दर्द होता है, खाना खाते हो तो पेट भरता है, आलू आलू होता है, टमाटो टमाटो खाते हैं, है ना। और एक ही चीज को डिफरेंट टाइप टाइम पर देखोगे तो आलू आप आ, सुबह देखोगे तो आलू दिखेगा, शाम को देखोगे आलू दिखेगा, छह साल के बाद भी देखोगे वो आलू ही दिखेगा। आलू कभी आपको सोना नहीं दिखेगा। तो ड्रीम में तो हो सकता, ड्रीम में तो आज आलू आलू भी दिख सकता है, कल बैंगन भी दिख सकता है, पर रियल लाइफ में एक चीज कितने दिनों के बाद भी देखो एक ही दिखेगा। नंबर टू, जागृत अवस्था में एक ही चीज को हर व्यक्ति, डिफरेंट लोग एक ही देखते हैं। दोनों में फर्क देखिए, एक ही वस्तु को अलग अलग टाइम पर भी एक ही देखा जाता है। आलू को हर टाइम पर देखोगे आलू ही दिखेगा, और अलग अलग लोग भी देखेंगे तो भी वो आलू ही देखेंगे। वो ब्रिटिश देखे, अफ्रीकन देखे, इंडियन देखे, ट्राइबल देखे, वो आलू ही देखेंगे। हाँ, फर्क इतना होता है, जब उनका फॉर्म चेंज हो जाते हैं तो वो दूसरे फॉर्म में होते हैं। आलू सड़ जाएगा, आलू चिप्स में कन्वर्ट हो जाएगा, आलू दम में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना? तो उनका फॉर्म चेंज हो जाता है पर उनके एग्जिस्टेंस नहीं जाता है।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।